कल ग्री मंत्रे अमिच शाह ने एक बार फिर से संसत के अंदर CAA का जिक्र किया यानि कि सिटिजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 नागरिक्ता संशोदन अदिनियम का जिक्र जो है ग्री मंत्रे अमिच शाह की तरफ से किया गया जिसमें उन्होंने साफ तॉट पर और क्लियर क इसमेंटा में अब यही कि पीच में जो है अपने जो उनके मुस्लीम भाई है उनसे इस बात कि अपील की कि मैं अपने मुस्लिम भाई उस बात का पीर करता हूं कि किसी के बहिकावे में नाए उन्होंने ये भी का कि मुसलिम भाईों को बहकावे बहकाया जा रहा है उनको ये समझ नहीं आरहे कि CAA क्या है अब दर्शकों के लिए ये समझना बहोत जरूरी है कि CAA क्या है और यही समझाते हम आपको आज असान शब्दों में CAA यानि कि Citizens इसके तहत यह डिसाइड किया गया था कि दिसंबर 2014 से पहले तीन देश यानि कि पाकिस्तान बांगला देश और अफगानिस्तान से छे धर्म के लोग जिसमें हिंदू, जैन, सिक, पार्सी, इसाई शामिल हैं इन छे धर्मों के लोग जो हैं अगर इन तीन देशों से आए है दिसंबर 2014 से पहले तो इन्हें भारत की नागरिक्ता दी जाएगी बहुत असान शब्दों में आपको समझाने के कोशिश करें ये छे धर्म हैं जो अगर दिसंबर 2014 से पहले भारत में आ चुके इन तीन देशों से जो है पाकिस्तान, बांगला देश और अफगानिस्तान तो आपको भारत की नागरिक्ता दी जाएगी क्योंकि सफ तोर पर जो है सरकार ये मानती है कि अलपसंकिक समुदाय के लोग हैं और इनको नागरिक्ता दी जानी बहुत जादा जरूरी है अगर इनको नागरिक्ता नहीं दी जाएगी तो इनके ओपर लगातार अत्याचार होते रहेंगे और इसलिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि इन्हें जो है अब वक्त आ चुका है कि अब इन्हें CAA के तहत नागरिक तक दे दी जाए लेकिन इन सब के बीच में भावी समझ ये कि Muslim Community जो है वो लगातार इसका विरोध कर रखी है Muslim Community बर-बर ये यानि कि उन देशों में जो अब संक्यक है चाहे वो पाकिस्तान हो गया बंगलदेश हो गया फिर अफ़ानिस्तान हो गया वहाँ पर मेजौरिटी में मुस्लिम जाधा है और अगर माइनौरिटी में देखा जाए तो जाहिर सी बात है अलपसंख्यक में जो है हिंदू, पार्सी, सिक, इसाई जो है और बौद के लोग आते हैं और यही सरकार ने क्लियर कट इस बात को समझाने की कोशिश की है किसी एक के तहट जो है किसी भी व्यक्ति को देश से बाहर नहीं निकाला जाएगा क्योंकि अगर मुसलिम भाईयों को इस बात के लिए भड़काया जा रहा है कि आपको जो है देश से बाहर निकाल लिया जाएगा आपकी नागरिक्ता छिंजाएगी तो सरकार ने क्लियर कट क्या दिया कि ऐसा कता ही नहीं है किसी को भी जो है देश से बाहर नहीं निकाला जाएगा हम सर्फ जो अल्पसंध्यक हैं हम उनको नागरिट्ता देने की कोशिष करा है हम उनको एक पहचान देने की कोशिष कर llevar तक आज तक उनकी उपर अत्याचार होते हैं क्योंकि वह मांइनौरीटी जहैं तो वो उनके उपर अत्याचार जो फोशिष के घ़िक और और इस बात का एलान किया जा चुका है कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जो है CAA लागू कर दिया जाएगा और इस लिए इस वीडियो के जरी आपको ये समझाने की कोशिश की गई है कि CAA क्या है आप इस वीडियो को जादर से जादर शेयर करें ताकि लोग ये बात समझ सके कि CAA को लेकर जब सरकार प्रतिबद है तो आखिर उसका मतलब क्या है